तेरे बेना जिंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं. तेरे बेना जिन्दगी बी लेकिन जिन्दगी तो नहीं, जिन्दगी नहीं. नमस्कार आप देख रहे हैं नाजय के पेजिस और आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस कारिक्रम में जिसका नाम है फिल्मी दुनिया तो आज हम जिनके बारे में बात करेंगे वो है सुरों की मलिका जुने सुर कोकिला भी कहा जाता है जी हाँ हम बात कर रहे हैं बारत की सबसे लोप्रिय और आधर्निय गाई का लटामगेशकर जी की जो हाल ही में इस दुनिया से हमेशा के लिए विदा हो गई लेकिन उनकी संगीत के आवास करोडों लोगों के दिलों में हमेशा जिन्दा रहेगी तो आज हम सब उन्हें शर्दांजली के तोर पर उनके द्वारा गाई कुछ नंग में आपको सुनाते हैं लटाची का जराम 28 सप्तमबर 1929 इंदूर मद्यपरदेश में हुआ था जब मैं 5 साल की थी तब से उन्होंने संगीत सीखना शुरू किया और देखते ही देखते मैं भारत की मशूर गाईका के रूप में उभर कर सामने आई थी लटाची ने 25 भाशाओं में 50 हाजार से भी जादा गाने गाए हैं बात करते हैं उनके पहले गाने की तो लटाची ने 1942 में एक मराथी फिल्म में गाना गाया था बालिवुड फिल्मों में लटाची ने अपनी गहरी चाब बनाई थी और इसी तरह अपना सारा जीवन उन्होंने संगीत को ही समर्पित किया और 6 फर्वरी 2022 को साल की उमर में उनका निदन हो गया जिससे की हर भारत वासी की आँखे नम रह गे और इसी तरह से लटाची ने अपना सारा जीवन संगीत से ही शुरू किया और आखिर तक में संगीत की दुनिया में ही विदा हो गई और इसी के साथ हमारे आज के स्कारिक्रम में फिलाल इतना ही दीजे जाज़त नमस्कार